मैं हूं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंब्रा में एक शादीशुदा महिला और उसके पति पर धारदार चाकू से जानलेवा हमला करने का चौंकाने वाला सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। ये वीडियो मुंब्रा रेलवे स्टेशन के पास अलीशान थिएटर वाली गली के पास की ये घटना है। बताया जा रहा है कि विवाहिता तब्बसुम शेख और आरोपी फरमान निसार शेख एक ही बिल्डिंग में रहते हैं। उनकी शादी भी तय हो गई थी, लेकिन आरोपी फरमान नशे का आदी है। तबस्सुम ने उससे शादी करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद उसने मार्च 2022 में इस्तियाक शेख से शादी कर ली। डेढ़ साल बाद 21 जुलाई 2023 को तबस्सुम अपने पति के साथ आधार कार्ड लेने आई, तभी फरमान वहां आया और उसने अपनी जेब में रखे धारदार हथियार से तबस्सुम की बाईं कलाई पर वार कर उसे घायल कर दिया है और कहा कि तूने मेरे साथ शादी तोड़ के बहुत बड़ी गलती कर दी है, अब देख मैं क्या करता हूँ। चीख पुकार सुनकर उसका पति इश्तियाक वहां आया और फरमान को समझाने की कोशिश की, लेकिन फरमान ने तबस्सुम के पति पर भी लात घूंसों से हमला कर दिया और मौके से फरार हो गया। फरमान ने तबस्सुम को धमकी दी है कि तू मेरी नहीं हुई तो तुझे और किसी की होने नहीं दूंगा, तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं। इस मामले में तबस्सुम और उसके पति ने मुंब्रा पुलिस स्टेशन में फरमान के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। मुंब्रा पुलिस इस पूरे मामले की गहनता से जांच पड़ताल कर रही है।